जी हाँ, आपने ठीक सुना, हार्दिक पांड्या ने ले ली है टेस्ट क्रिकेट से रिटायरमेंट। पर क्या यह सच है? तो इस वीडियो में हम उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। पर एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को एक दिल से लाइक कर दो प्लीज़, क्योंकि इस वीडियो का लाइक है मैं 15 लाइक। तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, इंडियन क्रिकेट टीम के one of the best star allrounder में से एक हार्दिक पांड्या ने ले ली है रिटायरमेंट। तो दोस्तों, मीडिया की रिपोर्ट्स अनुसार हार्दिक पांड्या उनके कमर की चोट से बहुत सालों से परेशान है और अपने करियर को बेहतर बनाने के लिए उन्होंने क्रिकेट के एक फॉर्मेट से ले लिया है संन्यास। इनसाइड स्पोर्ट के एक खबर के मुताबिक बीसीसीआई के अधिकारियों ने ये जानकारी दी है कि हार्दिक पांड्या लगातार अपने इंजरी से परेशान है और उन्होंने टेस्ट क्रिकेट से रिटायरमेंट ले ली है, पर अब तक उन्होंने ऑफिशियली डिक्लेयर नहीं किया है। पर वैसे भी वो काफ़ी समय से टीम इंडिया के लिए नहीं खेल रहे हैं, पर फिर भी ये टीम इंडिया के लिए बहुत बड़ा झटका रहने वाला है। दोस्तों, इनसाइड स्पोर्ट्स के रिपोर्ट के मुताबिक बीसीसीआई के अधिकारियों ने कहा है कि हार्दिक पांड्या ओडीआईज और टी20 में अपना पूरा फोकस करेंगे, इसलिए उन्होंने टेस्ट क्रिकेट से रिटायरमेंट लिया है। मैं आपको बता दूं कि 2019 में हार्दिक पांड्या को कमर की गंभीर चोट लगी थी और तभी से हमें उनकी बॉलिंग में उतनी स्पीड और एक्यूरेसी नहीं नजर आई। आपको मैं बता दूं कि हार्दिक पांड्या मात्र 28 साल के ही है और उन्होंने अब तक सिर्फ 11 टेस्ट ही खेले हैं, जिसमें से उन्होंने 31 के एवरेज से 532 रन बनाए हैं और इनके नाम एक 100 भी है। और बॉलिंग में इन्होंने 17 विकेट अभी तक लिए हैं। और इनकी लास्ट सीरीज 2018 में इन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ खेली थी और जब से वो टेस्ट क्रिकेट से गायब है। तो इससे तो हमें यही पता चलता है कि हार्दिक पांड्या ने अब तक ऑफिशियली रिटायरमेंट अनाउंस नहीं की। पर क्या आपको लगता है हार्दिक पांड्या को रिटायर होना चाहिए? तो अपना एक अच्छा सुझाव नीचे कमेंट में ज़रूर लिखना। तो अगर hardik pandya officially retirement announce कर लेते हैं तो हम इस चैनल पे आपको ज़रूर बताएंगे। तो अपडेटेड रहने के लिए कर दीजिए सब्सक्राइब।